हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market क्लासेस इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड आज ही के दिन की बात करिए, यस, इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हो चुका है, तो ज़रूर इस वीडियो को स्टडी कर लेना कि शेयर खरीदने का सही समय क्या होता है, एवरेज अप कैसे करें, एवरेज डाउन कैसे करें। तो लिंक इस वीडियो का ऊपर आई बटन पे दे दिया है, आप चाहो तो इनको भी स्टडी कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड आज के दिन की बात करें तो नो डाउट बाजार तो बंद ही रहता है, बट फिर भी आपको पता ही है कि क्वार्टर के रिजल्ट का सीजन स्टार्ट यहाँ पे हो चुका है, तो सैटरडे संडे भी हम लोग को बिजी रहना पड़ेगा। सो, आज के दिन की बात करें तो रिटेल सेगमेंट का number one company DMart, Avenue Supermart, इसके नंबर हम लोग को देखने का यहाँ पे मिलने वाले हैं एंड नंबर सामने यहाँ पे आ भी चुके हैं। नो डाउट रिलायंस रिटेल ये बहुत बड़ा कंपनी, बट वो मार्केट में है नहीं ना, तो इसलिए DMART ही फिलहाल हम लोग को नंबर वन पे देखने का यहाँ पे मिल जाता है। एनीवेज, सो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो 3840 पे DMART हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड टॉप लेवल से अगर हम लोग बात करें तो आज भी कंपनी बहुत बड़े करेक्शन के साथ नीचे ही देखने को मिल रहा है। ठीक है, लॉन्ग टर्म के जर्नी की बात करें, लॉन्ग टर्म मतलब मैं बहुत लंबी अवधि की बात करता हूँ, तो हर किसी को पता है लेफ्ट टू राइट ये ऊपर जाने की क्षमता रखता है। बट हाँ, क्या कंपनी के नंबर अभी के ऐसे रहे, क्या इसके चलते कंपनी का जो चाल है, ठीक है, क्या वो चेंज यहाँ पे होना स्टार्ट हो जाएगा, या फिर अभी भी जैसे ही लगातार थोड़ा सा हम लोग को ओके ओके परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा था, क्या वैसे ही परफॉर्मेंस कंटिन्यू रहेगा? तो चलिए देख लेते हैं कि कंपनी के नंबर कैसे रहे। बट उससे पहले थोड़ा सा हम लोगों को एक अनुमान रहना चाहिए। किस चीज़ का अनुमान, कि मार्च से लेकर जून तक, मतलब मार्च क्वार्टर से लेकर जून क्वार्टर, जैसे कि अगर मैं पुराना वाला क्वार्टर आपके सामने रख दूँ, ये देखिए मार्च एंड जून, ठीक है, अभी ये जून क्वार्टर है जिसको हम लोग क्यू वन भी बोलते हैं। तो यूजुअली मार्च से जून में हम लोग जब आते हैं ना दोस्तों, थोड़ा सा परफॉर्मेंस बेटर हो जाता है। मतलब लास्ट टाइम भी देख लेना, इसके पहले के मत देख लेना क्योंकि तभी कोविड था, तो मार्च क्वार्टर से आप देख सकते हो 8,700 से 10,000 गया था एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आप देख सकते हो 700 से 1000 के रेंज में गया था। ठीक है, तो ये परफॉर्मेंस बहुत शानदार देखने को मिला था। तो एटलीस्ट हम लोग इतना तो एक्सपेक्ट करेंगे कि साढ़े दस हज़ार के ऊपर सेल्स होना चाहिए, जो कि ऑलरेडी हम लोग वैसे तो देख ही चुके हैं ट्रेलर में। But net profit, operating profit की बात करें, हाँ ये 772, 800 के रेंज के ऊपर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलना चाहिए। मतलब ये नंबर्स के पहले थोड़ा सा हम लोगों ने भी क्या करना चाहिए, एक अनुमान लगा कर रखना चाहिए। ये पॉइंट हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो चलिए आ जाते हैं कंपनी के नंबर के ऊपर कि इनके एग्जैक्टली नंबर कैसे रहे। तो कोई जल्दबाजी नहीं करनी, आराम से पढ़ेंगे। आप चेक कर सकते हो रुपीज़ इन करोड़ में देखने को मिल रहा है। सीक्वेंस की बात करें तो जून, फिर then March and then again June. तो ठीक है, जिस प्रकार से हम लोग पढ़ते हैं नंबर वैसे ही है। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे यहाँ पे टोटल इनकम के साथ कितना है, 11,900। तो ये थोड़ा हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि पिछले क्वार्टर से थोड़ा ऊपर ही रहना चाहिए। अभी तक का तो ट्रेंड वैसे ही है। लास्ट टाइम कितना था, 10,627 करोड़ एंड एक साल पहले था दस हज़ार करोड़ के आसपास। सो हम लोग कह सकते हैं कि कंपनी का quarterly revenue then yearly revenue हम लोग को थोड़ा बहुत इंप्रूव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ऑब्वियसली इतना कमाने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है, तो एक्सपेंसेस को भी देखेंगे तो टोटल एक्सपेंसेस कितने हैं, लगभग ग्यारह हज़ार के पार एक्सपेंसेस भी जाते हुए देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। मतलब ग्यारह नौ सौ कमाने के लिए लगभग ग्यारह हज़ार के आसपास का खर्चा करना पड़ रहा है। लास्ट टाइम कितना था, दस हज़ार के रेंज में, एंड उसके पहले नौ हज़ार के रेंज में। सो बहुत ही सिंपल गणित है, इनकम से एक्सपेंसेस हटा देंगे, आइदर आपको प्रॉफिट मिलेगा या फिर आपको लॉस मिलेगा। तो ऑब्वियसली कंपनी में लॉस तो है नहीं, प्रॉफिट ही है। तो कितने का ही प्रॉफिट, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एन पी बी टी बोलते हैं, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो कितना है, eight ninety seven crore point twenty six lakhs, आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। सो सिक्स ट्वेंटी फोर करोड़ ये पिछले टाइम था, एंड एक साल पहले कितना था, एट सेवेंटी फाइव करोड़। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें क्वार्टरली इंप्रूवमेंट जरूर देखने को मिले, बट ईयरली अगर हम लोग बात करें इंप्रूवमेंट तो जरूर है, बट येस स्लाइटली ही जंप देखने को मिल रही है। मतलब 75 करोड़ से 97 करोड़, मतलब मोटा मोटी भी अगर हम लोग देखेंगे 97 फिर मतलब 75 से 85, 95, मतलब 23-24 करोड़ के आसपास का जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है ईयरली बात करें तो, ठीक है। तो जंप तो ज़रूर है, प्रॉफिटेबिलिटी में अपसाइड तो देखने को मिल रहा है, बट येस बहुत ही सुपर डुपर एकदम अपसाइड वो भी हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है, ठीक है। देन अगर हम लोग बात करेंगे ऑब्वियसली हमें सरकार को टैक्स देना पड़ेगा, तो टैक्स देने के बाद क्या आता है, एन पी ए टी आता है। तो कितना है एन पी ए टी कंपनी का, जिसको हम पैट भी बोलते हैं, 658 करोड़, ठीक है। राउंडेड फिगर चाहो तो बोल सकते हो। लास्ट टाइम था 460 करोड़ और एक साल पहले था 642 करोड़। तो ओवरऑल गिन कर कहानी वहीं पे आ जाती है दोस्तों कि कंपनी का नंबर क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छा है and year on year basis भी अच्छा है, but yes year on year basis जो जंप हम लोग को देखने को मिल रही है वो स्लाइटली थोड़ी सी ही जंप देखने को यहाँ पे मिल रही है, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा मैसिव जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग इसी चीज़ को आगे बढ़ाएं तो आपको पता ही है अर्निंग पर शेयर जो कि इसी में ही हम लोग को देखने को मिल जाएगा। तो ये देखिए ई पी एस भी आप चेक कर सकते हो कितना है, टेन पॉइंट वन फोर, जो कि लास्ट क्वार्टर में था ई पी एस सेवन के आसपास, एंड एक साल पहले कितना था, नाइन पॉइंट नाइन थ्री। सो हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कि क्वार्टरली परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। ईयरली अगर बात करें तो अपसाइड तो ज़रूर है, बट येस हल्की सी ही अपसाइड देखने को मिल रही है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। सो कुल मिला के नंबर्स की अगर हम लोग बात करें, नो डाउट DMART बहुत बड़ी कंपनी, दो सवा दो लाख करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। बड़ी साइज की कंपनी तो ग्रोथ धीमे धीमे करके हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाती है, तो वैसा ही परफॉर्मेंस इन्होंने अभी तक अपना कंटिन्यू यहाँ पे रखा हुआ है। तो दोस्तों जो मेजर नंबर थे वो तो हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ लिए। अभी इसके बाद अगर आप लोगों को प्रेस रिलीज यहाँ पे पढ़ना होगा तो आप उसको भी चाहो तो यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, रीड कर सकते हो। जैसे कि स्टैंड अलोन परफॉर्मेंस की बात उन्होंने यहाँ पे की है, रेवेन्यू 18% की जंप जरूर दिखाया है। एंड पैट की अगर हम लोग बात करें तो हल्का सा सिर्फ दो सवा दो परसेंट की जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इस, इसमें कौन सा इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग देखते हैं, रेवेन्यू देख लिया, ई बी I T D A पता है, पैट भी पता है। यस, स्टोर्स की बात करें तो कितने स्टोर्स यहाँ पे क्यू वन में ऐड होते हुए देखने को मिल रहे हैं, केवल तीन। यस, एक ज़माना ऐसा था जहाँ पे DMART बहुत ज़्यादा स्टोर्स हम लोग को ओपन करते हुए देखने को मिलता था, जिसके चलते बाजार हमेशा उसको थम्स अप देता था। बट यस, हर किसी को पता है कि ज़बरदस्त आप बार बार स्टोर ओपन करोगे उसके बाद कभी तो जाके आपको थोड़ा तो रुकना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि एक टाइम पे आप दस स्टोर्स ओपन करते थे, बारह स्टोर्स ओपन करते थे, अभी आप लगातार भविष्य में भी पच्चीस तीस ओपन करते जाओगे, नहीं, धीमे धीमे उसकी संख्या कम यहाँ पे हो जाएगी, क्योंकि DMART का जो मेजर टारगेट है वही है कि जितना हो सके इंडिया में मेजर सिटीज़ में अपना जो स्टोर्स है उसको यहाँ पे सेटअप कर दो एंड उसके चलते अपना बिजनेस को आगे बढ़ाओ करके। तो इसी की चीज़ के चलते हम लोग को सारा काम होते हुए देखने को मिलता रहता है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, नंबर्स थे, वो आपके सामने यहाँ पे मैंने रख दिए हैं। सो ओवरऑल अगर देखा गया तो ऑब्वियसली ये सवाल तो हमेशा पूछा ही जाता है कि ये नंबर्स के चलते क्या हम लोगों ने एंट्री करनी चाहिए, एग्जिट करनी चाहिए। तो दोस्तों नंबर्स के चलते ऐसा डिसीजन ब्लाइंडली यहाँ पे लेना होता नहीं है, ठीक है। ओवरऑल आपको कंपनी का बिजनेस क्या अच्छा लगता है क्या उस हिसाब से आप लोगों ने यहाँ पे जाना चाहिए। सो DMART की अगर बात करें तो ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, ये कोई आज की बात नहीं, बहुत पुराने समय से कि इसका बिजनेस बहुत मुझे अच्छा लगता है। लॉन्ग टर्म की अगर हम लोग बात करें रिटर्न्स बनेंगे, बट येस उसके बाद ऑब्वियसली एक कंसोलिडेशन फेज भी आएगा, बहुत समय तक स्टॉक चलेगा भी नहीं। बट ओवरऑल अगर हम लोग लंबी अवधि की बात करें तो येस इसमें ज़रूर कमबैक भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। ये कोई रिकमेंडेशन नहीं, बट येस लॉन्ग टर्म की स्टोरी के हिसाब से यहाँ पे हमेशा मैं चीज़ों को कंटिन्यू करना ही पसंद करता हूँ। अभी देख लेते हैं मंडे के दिन बाजार का इसके प्रति क्या यहाँ पे रिएक्शन होता है। वैसे तो मैं इसमें लगातार बाय ऑन डिप्स करते रहता हूँ, टू एक्स के फॉर्मूले के हिसाब से मैंने इसके ऊपर एक अलग से वीडियो भी बनाया था आप लोगों को बताने के लिए कि अगर आपको पीटी भी करना है तो किस हिसाब से इन चीज़ों का फ़ायदा आप यहाँ पे उठा सकते हो। अगर आपको वो वाला भी वीडियो देखना है तो लिंक उसका मैं ऊपर आप लोगों को आई बटन पर प्रोवाइड करता हूँ, तो आपको एक्जैक्टली समझ में आएगा कि मैं क्या बोलने की कोशिश यहाँ पे कर रहा था। सो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे कवर कर लिए। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मतलब आ, देखा गया तो यस एस्टिमेट्स की अगर हम लोग बात करें कि बाजार में जो है अलग अलग जो है एनालिस्ट रहते हैं, जो सर्वे किया जाता है, ठीक है, तो उसके हिसाब से रेवेन्यू इलेवन नाइन ट्वेंटी थ्री के आसपास एक्सपेक्ट किया गया था। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें वो तो ऑलरेडी हम लोग को पता चल चुका था, तो थोड़ा सा स्लाइटली डाउन या फिर फ्लैटिश बोल सकते हैं। हाँ, बट नेट प्रॉफिट की बात करें तो आठ सौ आठ करोड़ के आसपास यहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा रहा था। तो उस हिसाब से अगर हम लोग देखें एस्टिमेशन के हिसाब से नेट प्रॉफिट में, हाँ तो थोड़ा बहुत हम लोग को परफॉर्मेंस ओके ओके यहाँ पे देखने को मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ठीक है, जैसे कि आपको बताया कि मंडे के दिन जब बाजार खुलेगा तो इसके ऊपर हम लोग ज़रूर यहाँ पे फोकस रखेंगे ही रखेंगे। हाँ, बट इतना मैं ज़रूर कह सकता हूँ, ये कोई रिकमेंडेशन तो नहीं, बट अगर किसी ने लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म समझते हो ना, हाँ, वेल्थ क्रिएशन के लिए अगर इसको पकड़ कर रखा होगा होगा तो जरूर वो चाहे तो अपनी पोजीशन को यहाँ पे कंटिन्यू यहाँ पे कर सकता है, क्योंकि ओवरऑल एवरेज जो परफॉर्मेंस रहता है वो इनका हम लोग को ठीक ठाक ही देखने को मिल जाता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे मिल जाएगी। पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।